गुड मॉर्निंग स्टूडेंट बेटा हमने शैवाल हम पढ़ रहे थे और शैवाल में लैंगिक जनन लैंगिक जनन जो है ये हमने कल पूरा कर लिया था। और लैंगिक जनन में हमने क्या क्या पढ़ा था लैंगिक जनन के प्रकार, जिसमें सबसे पहले हमने पढ़ा था पूर्ण युग्मन। पूर्ण युग्मन की क्रिया पढ़ी थी। पूर्ण युग्मन के बाद स्व स्वयुग्मन जो है ये हमने पढ़ा। स्वयुग्मन के बाद समयुग्मन समयुग्मन की क्रिया हमने पढ़ी लैंगिक जनन में। समयुग्मन के बाद हमने पढ़ा था विषम युग्मन और विषम युग्मन जो है इसमें दो चीजें हमने पढ़ी थी। एक तो आती है असम युग्मन पढ़ा था और दूसरा हमने पढ़ा था अंड युग्मन। अंड युग्मन और असम युग्मन, ये दो प्रकार का इसमें हमने विषम युग्मन में पढ़ा था। तो बेटा लैंगिक जनन में हमने ये तीन चार विधियां पढ़ी थी, पूर्ण युग्मन, स्वयुग्मन, समयुग्मन और विषम युग्मन। ठीक है बेटा, अब लैंगिक जनन की विधियों के बाद अगला टॉपिक आता है निषेचन, फर्टिलाइजेशन। निषेचन क्या होता है? देख बेटा, अंड जो होता है, मादा युग्मक जो है, अंड की तरफ, अंड की तरफ नर युग्मक, नर युग्मक जो है उसकी गति, अंड की तरफ नर युग्मक की जो गति होती है ये रसायनु चलन गति होती है। कौन सी गति होती है? रसायनुचलन गति होती है। यानी जो नर युग्मक है वो अंड की ओर रसायनुचलन गति प्रदर्शित करता है। ठीक बेटा, उसके बाद नर युग्मक और मादा युग्मक का जब संयोजन होता है, आपस में संयोजित होते हैं, संलित होते हैं, तो युग्मनज, युग्मनज जाइगोट, जाइगोट जो है उसका निर्माण होता है। नर व मादा युग्मकों के संयोजन से क्या बनता है? युग्मनज या जाइगोट बनता है। बेटा यहां पर ध्यान देने योग्य बात है, यदि निषेचन, निषेचन की जो क्रिया है, इस निषेचन की क्रिया में दोनों युग्मक यानी नर व मादा युग्मक जो है, दोनों युग्मक गतिशील होते हैं। दोनों युग्मक कैसे हैं? गतिशील। तो बनने वाली जो संरचना है वो युग्माणु कहलाती है। बनने वाली संरचना क्या कहलाएगी? युग्माणी, युग्माणु, जिसे जाइगोस्पोर कहा जाता है।
वो क्या कहलाती है? युग्माणु जाइगोस्पोर। युग्माणु कब बनेगा? जब दोनों युग्मक गतिशील हो, नर युग्मक भी गतिशील हो और मादा युग्मक भी गतिशील हो, तो बनने वाली जो संरचना है युग्माणु जाइगोस्पोर कहलाती है। ठीक बेटा, यदि निषेचन की क्रिया में मादा युग्मक, मादा युग्मक कैसा हो? अचल हो, और नर युग्मक जो है ये चल हो, तो बनने वाली संरचना है, मादा युग्मक तो क्या है भाई? अचल है, और नर युग्मक कैसा है? चल, तो बनने वाली संरचना जो है वो निशितांड, निशितांड कहलाती है, जिसे ओस्पोर, ओस्पोर या निशितांड कहा जाता है। ठीक है, ओस्पोर या क्या बनेगा? निशितांड। मादा युग्मक अचल होगा और नर युग्मक चल है तो निशितांड ओस्पोर बनेगा। अगर दोनों गल, दोनों गतिशील हैं तो युग्माणु यानी जाइगोस्पोर का निर्माण होगा। ठीक बेटा, उसके बाद देखिए बेटा इसमें अगला जो टॉपिक है अपना कि जब युग्मनज बन जाता है, भाई दोनों युग्मकों के संयोजन से क्या बन जाता है? युग्मनज बन जाता है। तो क्या होता है कि युग्मनज के चारों ओर एक मोटा आवरण बन जाता है। जाइगोट के चारों ओर क्या बन जाता है? एक मोटा आवरण बन जाता है। इस मोटे आवरण में दो से तीन परतें उपस्थित होती हैं। कितनी परतें इसमें? दो से तीन परतें उपस्थित होती हैं। ठीक, ठीक है। तथा यह निशितांड जो है, अब ये जो निशितांड है ये कहलाएगा विश्रामी, विश्रामी बीजाणु कहलाता है। क्या कहलाएगा? विश्रामी बीजाणु, रेस्टिंग, रेस्टिंग स्पोर कहलाता है। रेस्टिंग स्पोर, विश्रामी बीजाणु। जब निशितांड के चारों ओर मोटी भित्ति बन जाती है जिसमें दो से तीन परतें होती हैं, तो अब ये जो संरचना बनी है ये विश्रामी बीजाणु कहलाता है। ठीक बेटा, अब जो विश्रामी बीजाणु है, विश्रामी बीजाणु जो होता है उसकी संरचना कैसी है, संरचना हमें पढ़नी है विश्रामी बीजाणु की, और उसमें अंकुरण कैसे होता है ये चीज हमें पढ़नी है। विश्रामी जो बीजाणु है उसकी संरचना कैसी है और उसमें अंकुरण किस प्रकार होता है। ठीक बेटा, अब देखिए बेटा, विश्रामी जो बीजाणु है उसकी बाह्य भित्ति, बाह्य भित्ति जो होती है विश्रामी बीजाणु की, ये बाह्य भित्ति मोटी मोटी होती है और अलंकृत, मोटी व अलंकृत होती है, ठीक है। तथा इसकी अंतःभित्ति, ये तो बाह्य भित्ति होगी, तथा अंतःभित्ति जो होती है, इसकी अंतःभित्ति जो है ये पतली, पतली व चिकनी होती है। बाह्य भित्ति मोटी है और अलंकृत है, खुरदरी है, और जो अंतःभित्ति होती है ये पतली और चिकनी होती है, ठीक है। उसके बाद जो मध्य भित्ति होती है, मध्य भित्ति जो है ये मध्य भित्ति कभी-कभी अनुपस्थित भी होती है, उपस्थित भी हो सकती है और कभी-कभी अनुपस्थित भी हो सकती है, ठीक बेटा। उसके बाद अंडधानी, अंडधानी जो है भाई निषेचन की क्रिया अंडधानी में होती है, तो निशितांड भी अंडधानी में बनता है, विश्रामी बीजाणु भी अंडधानी में बनता है। तो अंडधानी जब नष्ट होती है, अंडधानी जब नष्ट हो जाती है तो क्या होता है कि अंडधानी के नष्ट होने पर जो विश्रामी बीजाणु है, विश्रामी बीजाणु है, ये विश्रामी, विश्रामी बीजाणु जल में मुक्त हो जाता है। कब? जब अंडधानी नष्ट हो जाती है तो विश्रामी बीजाणु जो है ये जल में मुक्त हो जाता है, ठीक है। और विश्रामी जो बीजाणु है इसकी जो भित्ति होती है ये बीजाणु को प्रतिकूल परिस्थितियां जो होती हैं उनमें सुरक्षा प्रदान करती है। किसमें प्रदान करती है? प्रतिकूल परिस्थितियों में इसे सुरक्षा प्रदान करती है। कौन? इसकी जो भित्ति है जो मोटी है। लेकिन जब अनुकूल दशाएं आती हैं, अनुकूल दशाएं जब उत्पन्न होती हैं तो उस समय विश्रामी बीजाणु जो है उसमें अर्धसूत्री, अर्धसूत्री विभाजन होता है। कौन सा विभाजन होगा? अर्धसूत्री विभाजन होगा। और अर्धसूत्री विभाजन होकर पुनः, पुनः युग्मकोद्भिद अवस्था, युग्मकोद्भिद अवस्था प्राप्त कर लेता है। अर्धसूत्री विभाजन होगा क्योंकि युग्मनज जो है, जो है ये हमेशा क्या होता है, टू एन अवस्था में होता है, द्विगुणित होता है। और इससे जब निशितांड बनेगा, निशितांड से विश्रामी बीजाणु बनेगा, अंडधानी फटेगी, फटने से विश्रामी बीजाणु जल में मुक्त होगा। और मुक्त होने के बाद जब इसमें अनुकूल दशाएं आएंगी तो इसमें अर्धसूत्री विभाजन होगा और पुनः ये युग्मकोद्भिद अवस्था जो है ये ग्रहण कर लेता है। ठीक बेटा। अब एक इसमें एक थोड़ी सी इंपॉर्टेंट बात है जो हम नोट के रूप में पढ़ेंगे।
और वो क्या है कि अगर पादप काय पादप काय जो है ये रोडोफाइसी रोडोफाइसी के सदस्यों की तरह द्विगुणित अवस्था में है। अगर पादप काय रोडोफाइसी के सदस्यों की तरह कौन सी अवस्था में है? द्विगुणित अवस्था में है। तो विश्रामी बीजाणु जो है इसमें समसूत्री विभाजन होता है। कौन सा विभाजन होगा? समसूत्री विभाजन होता है, ठीक है, जिससे द्विगुणित पादप काय का निर्माण होगा। यहां पर देखिए पादप काय अगुणित बन रहा है क्योंकि इसका जो जनक था वो भी क्या था? अगुणित। लेकिन अगर रोडोफाइसी और के सदस्य की तरह अन्य शैवाल अगर द्विगुणित अवस्था में है तो उनके निशितांड या विश्रामी बीजाणु में हमेशा कौन सा होगा? समसूत्री विभाजन होगा, जिसके कारण जो पा, नया पादप काय बनेगा वो कौन सी अवस्था में आएगा? द्विगुणित अवस्था में। भाई जैसे जनक है, ये द्विगुणित अवस्था है, अब इसमें युग्मक जनन की क्रिया हुई, युग्मक अलग हो गए, अगुणित बनेंगे। जब निषेचन होगा तो युग्मक युग्मनज जो है ये कौन सी अवस्था में आएगा? द्विगुणित में। अब द्विगुणित से द्विगुणित पादप कब बनेगा? जब इसमें कौन सा विभाजन हो? समसूत्री विभाजन। तो अगर पादप काय द्विगुणित अवस्था में है तो उसके विश्रामी बीजाणु जो है उसमें समसु अर्धसूत्री विभाजन न होकर समसूत्री विभाजन होता है। ठीक बेटा, ये हो गया <coughs> शैवाल जो है उनमें निषेचन की क्रिया। ठीक बेटा, ये निषेचन हो गया। अब अगला जो टॉपिक है शैवालों में जीवन चक्र। शैवाल में जीवन चक्र, जीवन चक्र उनकी लाइफ साइकिल, या आप ये कह सकते हो पीढ़ी एकांतरण। पीढ़ी एकांतरण, शैवाल जो है उनमें पीढ़ी एकांतरण या उनका जीवन चक्र या लाइफ साइकिल क्या है और कितने प्रकार की होती है। देख बेटा, जिन शैवालों में लैंगिक जनन पाया जाता है, लैंगिक जनन पाया जाता है, उन शैवालों में दो प्रकार का, दो प्रकार का पीढ़ी एकांतरण पाया जाता है। किन शैवालों में? जिनमें लैंगिक जनन पाया जाता है, जिसमें हम पहला लेते हैं युग्मकोद्भिद पीढ़ी। युग्म कोद्भिद, युग, युग्मकोद्भिद पीढ़ी, जिसे बोला जाता है गैमेटो, Gametophyte, phytic, gametophytic generation, gametophytic generation N, अगुणित जिसको बोल सकते हैं आप। दूसरी होती है बीजाणुद्भिद, बीजाणुद्भिद पीढ़ी, बीजाणुद्भिदी पीढ़ी जिसे स्पोरोफाइट, स्पोरोफाइटिक जनरेशन टू एन यानी द्विगुणित। युग्मकोद्भिद पीढ़ी अगुणित होती है और बीजाणुद्भिद पीढ़ी जो है ये द्विगुणित होती है। तो ये दो प्रकार का पीढ़ी एकांतरण पाया जाता है। और शैवाल जो होते हैं इनमें युग्मकोद्भिद पीढ़ी और बीजाणुद्भिद पीढ़ी जो है ये एकांतर, एकांतर क्रम में आती हैं। कैसे में आएंगी? एकांतर क्रम जो है इसमें आती हैं। कहने का मतलब जैसे युग्मकोद्भिद पीढ़ी है, इसके बाद क्या आएगी? बीजाणुद्भिद पीढ़ी आएगी। बीजाणुद्भिद पीढ़ी के बाद अगुणित पीढ़ी आएगी, अगुणित पीढ़ी के बाद बीजाणुद्भिद पीढ़ी आती है। तो ये पीढ़ियों का एकांतर क्रम पाया जाता है और इसी कारण इसे पीढ़ी एकांतरण कहा जाता है। ठीक बेटा, अब पीढ़ी एकांतरण जो है वो हम पढ़ते हैं कौन कौन सा पीढ़ी एकांतरण मिलता है। तो पहला जो पीढ़ी एकांतरण है वो है अगुणितकी, अगुणितकी, अगुणितकी जीवन चक्र, जिसे बोला जाता है haplontic, haplontic life cycle, haplontic life cycle या अगुणितकी जीवन चक्र। देखिए बेटा ये क्या होता है, जैसे अगुणितकी है यानी जो मेन प्लांट है वो अगुणित अवस्था में होता है। जैसे हम बात करते हैं कि ये है प्लांट बॉडी, प्लांट बॉडी जो कौन सी अवस्था में है, अगुणित अवस्था में होती है। ठीक बेटा, अब इस प्लांट बॉडी जो है, इस प्लांट बॉडी में अब गैमेटोजेनेसिस की क्रिया होगी, जिसमें क्या बनेंगे, गैमेट बनेंगे, गैमेट्स बनेंगे, गैमेट्स यानी युग्मक युग का निर्माण होगा। और जैसे नर युग्मक बना है और मादा युग्मक बना है, दोनों युग्मक कौन से होंगे, अगुणित अवस्था में होंगे। अब दोनों युग्मक जो हैं उनका आपस में संयोजन होगा, यानी निषेचन की क्रिया होगी, और निषेचन की क्रिया से गैमेटिक फ्यूजन क्या होगा, गैमेटिक, गैमेटिक फ्यूजन, गैमेटिक फ्यूजन होगा। और गैमेटिक फ्यूजन जब होगा, यानी दोनों जो युग्मक है उनका संयोजन होगा, जिससे जाइगोट, जाइगोट अवस्था बनेगी। और जाइगोट अवस्था कौन सी अवस्था है? द्विगुणित अवस्था होती है। ठीक बेटा, अब जाइगोट जो बना है, अब इस जाइगोट जो है इसमें होता है meiotic division, meiotic division, meiotic division होगा, जिससे क्या बनेगा? मियोस्पोर बनेगा, मियोस्पोर। और मियोस्पोर कौन सी अवस्था में होगा? अगुणित। और फिर मियोस्पोर से क्या बन जाता है? प्लांट बॉडी जो है उसका निर्माण हो जाता है। अब देखिए बेटा, अपना क्या था? अगुणितकी जीवन चक्र। अगुणितकी जीवन चक्र का मतलब होता है जिसमें अगुणित अवस्था जो है ये प्रभावी होती है, यानी लंबे, लंबी अवधि की होती है। जैसे हम बात करें तो देखिए द्विगुणित अवस्था सिर्फ कहाँ है? ये जो अवस्था है ये सिर्फ द्विगुणित अवस्था, बाकी सभी जो अवस्थाएं हैं ये कौन सी हैं? अगुणित अवस्था होती हैं। यानी इनके जीवन चक्र में कौन सी अवस्था प्रभावी हुई या लंबी अवधि की हुई, वो कौन सी होगी? अगुणित। तो इसे अगुणित की जीवन चक्र कहा जाता है। द्विगुणित अवस्था केवल इसमें जाइगोट या युग्मनज के समय ही आती है। ठीक है, तो बेटा ये पहला जो जीवन चक्र हमने पढ़ा वो है अगुणितकी जीवन चक्र। ठीक बेटा, अब अगला जीवन चक्र लेते हैं हम। अगला जो जीवन चक्र है वो नंबर दो पर आता है द्विगुणितकी जीवन चक्र। द्विगुणितकी जीवन चक्र, द्विगुणितकी जीवन चक्र जिसे diplontic, diplontic life cycle, diplontic life cycle या द्विगुणितकी जीवन चक्र। अब देख बेटा, नाम से ही पता लग रहा है कि द्विगुणितकी जीवन चक्र जो है इसमें जो शैवाल हैं उनके जीवन चक्र में द्विगुणित अवस्था प्रभावी होती है। भाई अगुणित प्रभावी होती है तो क्या, क्या बोलोगे उसे? अगुणित की जीवन चक्र। और जब द्विगुणित की अवस्था प्रभावित होती है तो उसे द्विगुणित की जीवन चक्र कहा जाता है। इसमें क्या होता है, एक थैलस, थैलस जो होता है ये द्विगुणित होता है। थैलस क्या होगा? द्विगुणित। और थैलस जब द्विगुणित होता है तो उसमें मियोटिक डिवीजन होता है, मियोटिक, मियोटिक डिवीजन होगा और मियोटिक डिवीजन होगा तो गैमेट बनेंगे, अर्धसूत्री विभाजन होगा तो क्या बनेंगे? गैमेट, गैमेट्स बनते हैं, गैमेट्स का निर्माण होगा। और दोनों गैमेट जो होते हैं, नर व मादा युग्मक जो हैं, ये कौन सी अवस्था में होंगे? अगुणित अवस्था में। और उनके बाद जो है अब इनमें निषेचन की क्रिया होगी, युग्मक संलयन होगा। और युग्मक संलयन होगा तो क्या बनेगा? जाइगोट। जाइगोट जो है उसका क्या होगा? निर्माण। और जाइगोट जो है ये कौन सी अवस्था में होगा? द्विगुणित अवस्था में। अब जाइगोट जो है, अब इसमें मायोटिक डिवीजन होगा, मायो माइटोसिस, माइटोसिस डिवीजन, मायोटो माइटोसिस डिवीजन यानी समसूत्री विभाजन होगा और समसूत्री विभाजन से पुनः द्विगुणित थैलस का निर्माण होता है। अब देखिए इसमें बेटा अगुणित जो अवस्था है वो सिर्फ कहां आ रही है? इस अवस्था में आ रही है, यानी अगुणित अवस्था छोटी है और द्विगुणित अवस्था क्या है? बड़ी है। तो ऐसे जीवन चक्र को क्या बोला जाएगा? द्विगुणितकी जीवन चक्र। भाई थैलस द्विगुणित है जिसमें अर्धसूत्री विभाजन हुआ, गैमेट बने, दोनों गैमेट जो हैं ये अगुणित हैं, उनमें उनमें संलयन होगा, जाइगोट युग्मनज बनेगा जो द्विगुणित होगा। युग्मनज में अर्धसूत्री विभाजन न होकर समसूत्री विभाजन होता है और समसूत्री विभाजन होने से पुनः द्विगुणित थैलस का निर्माण होता है, यानी इसमें जो द्विगुणित अवस्था है वो प्रभावी होती है। ठीक बेटा, अब तीसरा जीवन चक्र जो शैवालों में मिलता है वो होता है अगुणितकी, अगुणितकी जीवन चक्र, और साथ में इसमें आता है द्विगुणितकी जीवन चक्र। अगुणितकी जीवन चक्र और द्विगुणिती, द्विगुणितकी जीवन चक्र, यानी भाई इन शैवालों का जो जीवन चक्र होता है उसमें अगुणित अवस्था जो है और द्विगुणित अवस्था जो है ये समान अवधि की होती है। अगुणित अवस्था भी समान अवधि की होगी और द्विगुणित अवस्था भी समान अवधि की होती है। ठीक है, इसका जीवन चक्र में क्या है, सबसे पहले इस स्पोरोफाइटिक, स्पोरोफाइटिक प्लांट बॉडी, स्पोरोफाइटिक प्लांट बॉडी होगी, यानी बीजाणुद्भिद बीजाणुद्भिद पादप काय। स्पोरोफो स्पोरोफाइटिक जो प्लांट बॉडी है, अब ये द्विगुणित जो प्लांट बॉडी है, अब इसमें स्पोरेंजियम स्पोरेंजियम जो है उसका निर्माण होता है। स्पोरेंजियम जो है, स्पोरेंजियम में मियोटिक डिवीजन होगा, मियोटिक डिवीजन, मियोटिक डिवीजन होता है जिससे मियोस्पोर बनता है, मियोस्पोर, मियोस्पोर बनता है, ठीक है। मियोस्पोर जो है इससे गैमेटोफाइटिक, गैमेटोफाइटिक प्लांट बॉडी बनती है, गैमेटोफाइटिक प्लांट बॉडी बनती है जो अगुणित होती है, क्योंकि मियोस्पोर भी क्या होता है, अगुणित होता है। गैमेटोफाइटिक जो प्लांट बॉडी है, अब इस गैमेटोफ्लाई जो प्लांट बॉडी है इससे मेल, मेल गैमेटोफाइट बनेगा और फीमेल, फीमेल गैमेटोफाइट बनेगा। क्या बनेगा? मेल गैमेट बनेगा और क्या बनेगा? फीमेल गैमेट बनेगा। दोनों जो हैं अब इनका फ्यूजन होगा, फ्यूजन होगा, निषेचन होगा और वापस क्या बनेगी? स्पोरोफाइटिक प्लांट बॉडी। तो इसमें देखिए बेटा द्विगुणित, ये द्विगुणित है, ये द्विगुणित अवस्था है, ठीक है, ये अगुणित है और ये भी क्या है, अगुणित। तो यहां पर जो द्विगुणित अवस्था है और अगुणित अवस्था जो है ये लगभग दोनों समान अवधि की होती है। भाई द्विगुणित अवस्था भी और अगुणित अवस्था भी क्या है, समान अवधि की होती है, और इसी कारण इसे अगुणितकी और द्विगुणितकी जीवन चक्र कहा जाता है। भाई कैसे होगा? स्पोरोफाइटिक प्लांट बॉडी बीजाणुद्भिद पादप काय जो द्विगुणित अवस्था में है, इसमें स्पोरेंजियम का निर्माण होगा जो द्विगुणित अवस्था में है। स्पोरेंजियम में मायोटिक डिवीजन होगा जिससे मियोस्पोर बनेगा। भाई अर्धसूत्री विभाजन होगा, ये द्विगुणित अवस्था में है तो अर्धसूत्री विभाजन हुआ तो क्या बना, मियोस्पोर अगुणित। मियोस्पोर से गैमेटोफाइटिक प्लांट बॉडी बनती है, अगुणितकी पादप काय का निर्माण होता है। अब इस युग्मकोद्भिद जो प्लांट बॉडी है, इस प्लांट बॉडी से मेल गैमेटोफाइट बनेगा और फीमेल गैमेटोफाइट, यानी मेल गैमेट और फीमेल गैमेट का निर्माण होगा, नर युग्मक और मादा युग्मक दोनों का संयोजन होगा और संयोजन से वापस द्विगुणित अवस्था आ जाती है, यानी अगुणित अवस्था जैसे ये द्विगुणित अवस्था है, ये अगुणित अवस्था है, दोनों अवस्थाएँ जो हैं ये समान अवधि की होती हैं, इसी कारण इसे अगुणितकी द्विगुणितकी जीवन चक्र कहा जाता है। ठीक बेटा, तो ये हो गया शैवाल जो है उनमें निषेचन और उनका जीवन चक्र। ठीक बेटा, आज के लिए इतना ही, thank you.